Hello everyone, AcademicMathematics पे आप सभी लोगों का स्वागत है। जो हम लोगों का ICSE board class 10th का चैप्टर 18 trigonometric ratios चल रहा, सॉरी trigonometric identities चल रहा चैप्टर, उसका एक्सरसाइज 18 हम लोगों ने स्टार्ट कर दिया लास्ट क्लास में। क्वेश्चन नंबर 1 से लेके क्वेश्चन नंबर 7 तक जो हमें वैल्यू फाइंड करना था, मीन्स कि जो क्वेश्चन एवेल्युएट करने थे उनके आंसर हम लोगों ने देख लिया कि कैसे उनको सॉल्व किया जाता है। ठीक है, आज हम लोग क्वेश्चन नंबर 8 से स्टार्ट करेंगे। अब यहाँ पे क्या करना है कि क्वेश्चंस को हमें प्रूव करना है। ठीक है, हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड होगा, राइट हैंड साइड होगा, दोनों में से एक को लेके दूसरा हमें लाना होगा। चाहे हम लेफ्ट हैंड साइड को लेके चलें या फिर राइट हैंड साइड को लेके चलें, हमें एक लेके आना। ठीक है, तो मोस्टली हम लोग करते क्या हैं कि जिस तरफ ज़्यादा क्वांटिटीज़ होती हैं या फिर जिस तरफ ज़्यादा नंबर्स होते हैं हम उस साइड को लेके चलते हैं, और जहाँ पे वैल्यूज़ कम होते हैं उस साइड को हम लेके आते हैं अपने कैलकुलेशन के थ्रू। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 8 का फर्स्ट पार्ट हम लोग स्टार्ट करेंगे। इससे पहले एक चीज़ और यार कि जितने लोग चैनल पे विजिट करते हैं उनमें से लगभग 70% लोग वीडियोस को रेगुलर देखते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं। तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को भी प्रेस कर लो, जिससे वीडियोस की रेगुलर नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे, कोई भी वीडियो आप लोगों का छूटने ना पाए। ठीक है, हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर 8 स्टार्ट करते हैं, 8 का फर्स्ट पार्ट। ठीक है, क्वेश्चन कह रहा है sec A plus tan A एक ब्रैकेट में और दूसरे ब्रैकेट में मीन्स की into one minus sine A. ये हमारे पास राइट हैंड साइड है और ये लेफ्ट हैंड साइड है, सॉरी सॉरी ये लेफ्ट हैंड साइड है और ये राइट हैंड साइड है। तो हम लोग क्या करते हैं कि अपने लेफ्ट हैंड साइड को लेके चलते हैं, हमें right hand side that means कि R S H R H S लेके आना कॉस ए। क्लियर। तो अगर यहाँ पे हम लोग बात करें कि लेके चलते हैं अपना एल एच एस, ठीक है, ये हो जाएगा sec A plus tan A into one minus sine A. ठीक है, अब एक चीज़ देखो यहाँ पे सेक ए में हमारा जो रेसिप्रोकल वैल्यूज़ है या फिर कह सकते हो कि रेसिप्रोकल चेंजेस जो भी होते हैं, वहाँ पे सेक ए की जगह हम लोग क्या पुट कर सकते हैं, one by cos A put कर सकते हैं। ठीक है, plus tan A is equal to क्या हो जाता है, sine A by cos A. Clear, ये एक ब्रैकेट में इसको ऐसे एक ब्रैकेट में रखो, one minus sine A. Clear. अब अगर इसको हम आगे चेंज करें, देखो दोनों का बेस सेम है तो न्यूमरेटर्स को हम लोग क्या कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं, कंबाइंड कर सकते हैं। ठीक है, तो ये हो जाएगा डिनोमिनेटर में कॉस ए और न्यूमरेटर में हो जाएगा वन प्लस sine A, clear, और into one minus sine A, ठीक है। जब मल्टीप्लाई बीच में साइन लगा होता है तो हम क्या करते हैं कि न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई कर देते हैं और डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है। ऊपर देखो हमारा मल्टीप्लाई अगर कर रहे हैं तो वन प्लस साइन ए और into one minus sine A, clear, और टोटल का डिवाइडेड बाई कॉस ए, ठीक है। अब एक चीज़ देखो कि यहाँ पे एक हमारा आइडेंटिटी होता है ए प्लस बी और ए माइनस बी, जो हम लोग अलजबरा में पढ़े हुए हैं, इसका वैल्यू क्या होता है A square minus B square, clear. तो यहाँ पे हम इसको क्या करेंगे, A square that means one square minus B square that means sine square A, total का डिवाइडेड बाई कॉस ए, ठीक है। इसको जब आगे सॉल्व करेंगे तो one square minus sine square A क्या हो जाएगा, वन का स्क्वायर वन ही होता है, तो ये हो जाएगा हम लोगों का one minus sine square A total का डिवाइडेड बाई कॉस ए, ठीक है। इसको जब आगे सॉल्व करेंगे तो one minus sine square A होता है कॉस स्क्वायर ए। एक आइडेंटिटी हमारे पास होता है sine square A plus cos square A is equal to one, ठीक है। तो कॉस को हम दूसरी तरफ ट्रांसफर कर लेते हैं या फिर साइन को वन की तरफ लेके आते हैं तो उधर प्लस इधर आएगा तो माइनस हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से ये हो जाएगा हम लोगों का क्या, cos square A divided by cos A, ठीक है। यहाँ पे कॉस हमारा टू टाइम्स लिखा है तो डिनोमिनेटर से वन टाइम्स कैंसिल हो जाएगा, आ जाएगा यहाँ पे कॉस ए जो हमारा राइट हैंड साइड के इक्वल है, ठीक है। इस तरीके से हमारा प्रूफ हो गया कौन सा, क्वेश्चन नंबर एट का फर्स्ट पार्ट। अब चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर एट का बी पार्ट देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एट का सेकंड पार्ट है one plus tan square A into one minus sine A और ब्रैकेट में फिर into one plus sine, one plus sine A is equal to one. तो हमारा लेफ्ट हैंड साइड है, हमें राइट हैंड साइड लाना है वन, ठीक है। तो अगर यहाँ पे हम लोग एल एच एस लेके चलें तो क्या है ये one plus tan square A, ये हो जाएगा one minus sine A and one plus sine A. ये लास्ट क्वेश्चन में जो था हमारा A minus B A plus B, तो वहाँ क्या होता था A square minus B square, तो इसको हम A square minus B square कर लेंगे, क्लियर। और इस पे आ जाएं तो ये क्या हो जाएगा वन प्लस टेन ए का फॉर्मूला क्या होता है, टेन की जगह हम लोग कौन सी आइडेंटिटी पुट कर सकते हैं, sine A by cos A, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग क्या रख सकते हैं, sine square A by cos square A, एक ब्रैकेट में कर लो, और यहाँ से क्या हो जाएगा A square that means one square, one square one ही होगा, माइनस साइन स्क्वायर ए ठीक है। अब अगर इसकी जगह हम देखें तो one minus sine square A, A क्या होता है, कॉस स्क्वायर ए, और यहाँ पे अगर इसको हम सॉल्व कर लें, बेस इक्वल कर लें, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये cos square A plus sine square A total का divided by cos square A. भाई बेस सेम करने के लिए वन में हम कॉस स्क्वायर ए से मल्टीप्लाई करेंगे, तो वो मैंने कर दिया, ठीक है। दूसरे ब्रैकेट में इंटू क्या हो जाएगा यहाँ पे, कॉस स्क्वायर ए, क्लियर। या फिर अभी इसको इरेज करके मल्टीप्लाई का साइन लगा लो, ठीक है। अब देखो cos square A plus sine square A, ये हमारा आइडेंटिटी होता है कि sine square A plus cos square A is equal to one, ठीक है। तो एडिशन जब बीच में लगा होता है तो हम प्लेसेस चेंज कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होता है, ठीक है। तो इसका वैल्यू यहाँ से हो जाएगा वन, और यहाँ पे देखो मल्टीप्लाई में और डिवाइड में कॉस स्क्वायर ए दोनों सेम वैल्यू है, तो ये हो जाएगा कैंसिल, ठीक है। अब यहाँ पे वन हो गया और इसका पार्ट ये आ गया कैंसिल होके वन, that means दोनों को मल्टीप्लाई कर लेंगे तो वन वन जा कितना होता है वन, जो हमारे इक्वल टू है राइट हैंड साइड, क्लियर। तो ये हमारा प्रूव हो गया क्वेश्चन नंबर एट का बी पार्ट, क्लियर। अब किसी को भी कहीं भी कोई डाउट हो रहा तो वो लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, या फिर हमें इंस्टाग्राम पर डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं, या फिर हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर लो, वहाँ हमें डायरेक्ट अपना डाउट मैसेज कर सकते हो, ठीक है। फेसबुक और इंस्टाग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। हम लोग चलते हैं, हम क्वेश्चन नंबर नाइन्थ का फर्स्ट पार्ट देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ का फर्स्ट पार्ट देखते हैं, tan A plus cot A is equal to sec A into cosec A, ठीक है। यहाँ पे फिर से हम वही करते हैं कि अपने लेफ्ट हैंड साइड को लेके चलते हैं। क्या है यहाँ पे, tan A plus cot A, ठीक है। हमें लेफ्ट हैंड साइड लेके चलना है और राइट हैंड साइड लाना है। अगर tan A की बात हम लोग करें तो tan A की जगह हम लोग क्या कर रख, रख सकते हैं, sine A by cos A, ठीक है, प्लस कॉट की जगह क्या रख सकते हैं, cos A by sine A, ठीक है। अब यहाँ पे देखो हमें क्या करना है कि बेस इक्वल करना है दोनों का, तो यहाँ पे साइन है, इस तरफ हम साइन से मल्टीप्लाई कर देंगे और इस तरफ न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में हम लोग क्या करेंगे, कॉस से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो दोनों का हमारा क्या आ जाएगा base, cos A sine A, clear. और अगर ऊपर की बात करें तो यहाँ पे हम लोग क्या रख सकते हैं भाई, साइन ए से साइन ए इधर मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा sine square A plus cos A से यहाँ पे कॉस ए मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा, कॉस स्क्वायर ए, क्लियर। अब sine square A plus cos square A, इसका वैल्यू क्या होता है वन, ठीक है, और टोटल का divided by cos A sine A, clear. अब एक चीज़ और देखो कि यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, दोनों के न्यूमरेटर को अलग-अलग कर सकते हैं, दोनों का, सॉरी दोनों का न्यूमरेटर सेम है तो हम डिनोमिनेटर के साथ में अलग-अलग कर सकते हैं। तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं कि one by cos A one by cos A, multi में साइन, मल्टीप्लाई में साइन ए, तो हम यहाँ पे मल्टीप्लाई लगा लेते हैं और one by sine A. Clear. One by cos A होता है हमारा सेक ए, ठीक है, और वन बाई साइन ए ये होता है इंटू हो जाएगा फिर हम लोगों का ये कॉसेक ए, जो हमारे राइट हैंड साइड के इक्वल में आ गया। तो इज इक्वल टू ये क्या है, right hand side. Clear. Question number ninth का फर्स्ट पार्ट हो गया। चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर नाइन्थ का सेकंड पार्ट देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ का सेकंड पार्ट कह रहा है one minus cos A into one plus sec A is equal to tan A into sine A. यहाँ फिर से हम लोग अपना लेफ्ट हैंड साइड लेके चलते हैं। तो लेफ्ट हैंड साइड क्या, one minus cos A into one plus sec A, ठीक है। अब यहाँ पे देखो हमको करना क्या है कि हम अपने सेक ए को चेंज कर लेते हैं। ये हो जाएगा one minus cos A into one plus one by sec A, ठीक है, sorry one by cos A, sec का रेसिप्रोकल क्या होता है, वन बाई कॉस ए, ठीक है। यहाँ पे अब हम लोग क्या करते हैं, बेस सेम करने कर लेते हैं। तो ये हो जाएगा one minus cos A into, ये हो जाएगा कॉस यहाँ मल्टीप्लाई कर देंगे तो cos A plus one by cos A हो जाएगा, ठीक है। अब क्या करते हैं कि यहाँ पे देखो एक हमारा है मल्टीप्लाई में फिर से वही बात की न्यूमरेटर मल्टीप्लाई होते हैं, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा वन माइनस कॉस ए और into cos A plus one, या फिर इसको plus one plus cos A कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं भाई। अगर कहीं पे लिखा हुआ हो कॉस ए प्लस वन या वन प्लस कॉस ए, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं, दोनों सेम ही सेम बात है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर ऊपर मल्टीप्लाई कर ले तो ये हो जाएगा one minus cos A into one plus cos A divided by cos A total का। अब ऊपर ए माइनस बी और A plus B, A square minus B square, ठीक है। तो यहाँ ये क्या हो जाएगा one minus cos square A और डिवाइडेड बाई कॉस ए, ठीक है। अब इसको हम क्या कर लेते हैं, इसकी जगह पुट क्या कर सकते हैं कि one minus cos square A is equal to होता है साइन स्क्वायर ए, ठीक है। तो यहाँ ये हो जाएगा sine square A divided by cos A, ठीक है। अब एक चीज़ देखो कि साइन स्क्वायर ए लिखा हुआ मतलब टू टाइम्स लिखा हुआ, तो इसको हम लोग sine A into sine A कर सकते हैं, टोटल का divided by cos A. Clear. अब यहाँ पे क्या करते हैं, दोनों के न्यूमरेटर के साथ में अलग अलग लिख लेते हैं। तो यहाँ से ये हो जाएगा हम लोगों का sine A by कॉस ए, और एक को साइन ए अलग ही रख लेते हैं, उसमें कुछ नहीं कर, करते हैं। तो ये हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पे, सिर्फ साइन ए इंटू में, ठीक है। अब sine A by cos A ये क्या हो जाता है, tan A into sine A है, तो उसको हम एज इट इज़ लिख लेंगे ऊपर। क्लियर? भाई मल्टीप्लाई में तो हम अलग अलग कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है भाई। यहाँ पे अगर हम लोग देखें लिखा हुआ टू इंटू फाइव, क्लियर, और डिवाइडेड बाई थ्री लिखा है, तो यहाँ पे हम two by three into five कर सकते हैं, इससे कोई दिक्कत नहीं है। क्लियर? तो इस तरीके से हमारा क्या हो गया, ये प्रूव हो गया क्वेश्चन नंबर नाइन्थ का सेकंड पार्ट। अब चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर टेंथ देखते हैं। यहाँ पे ये हो गया हमारा is equal to right hand side. चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन, सॉरी टेंथ का फर्स्ट पार्ट देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन का फर्स्ट पार्ट देखते हैं। Cot square A minus cos square A is equal to cot square A into cos square A, ठीक है। यहाँ पे अपने हम फिर से लेफ्ट हैंड साइड को लेके चल रहे हैं। क्या है ये, cot square A minus cos square A, clear. अब देखो यहाँ पे हमें क्या करना कि इसको चेंज कर लेना। कॉट क्या होता है, cos square A by sine square A minus ये हो जाएगा हमारा यहाँ पे कॉस स्क्वायर ए, ठीक है। अब दोनों का बेस इक्वल कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा cos square A by sine square A minus, यहाँ बेस इक्वल करने के लिए न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में साइन स्क्वायर ए से मल्टीप्लाई कर लेंगे, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, cos square A into sine square A और टोटल का divided by sine square A, ठीक है। अब देखो दोनों का बेस इक्वल है, हम कंबाइंड कर सकते हैं। यहाँ पे ये हो जाएगा cos square A minus cos square A into sine square A, total का divided by sine square A, clear. अब यहाँ पे क्या करते हैं, कॉस स्क्वायर ए को हम कॉमन ले लेते हैं। अगर कॉस स्क्वायर ए हमने कॉमन ले लिया तो बचा क्या, यहाँ पे वन बच जाएगा और यहाँ पे minus cos square A common चला गया, बचेगा सिर्फ क्या, साइन स्क्वायर ए, ठीक है। टोटल का divided by sine square A, ठीक है। अब एक चीज़ यहाँ पे देखो कि हमें लाना है cot square A into cos square A. अब मल्टीप्लाई में लिखा हुआ तो इसको हम एक तरफ कर लेते हैं, ठीक है। ये हो जाएगा cos square A divide divided by sine square A और इनटू ब्रैकेट में one minus sine square A is equal to होता है कॉस स्क्वायर ए, ठीक है। तो ये हो जाएगा कॉस स्क्वायर ए, क्लियर। अब cos square A by sine square A ये होता है कॉट स्क्वायर ए और इनटू आगे हमारा है कॉस स्क्वायर ए, यही हमको प्रूफ करना था आर एच एस, ठीक है। ये हमारा क्वेश्चन प्रूव हो गया क्वेश्चन नंबर टेंथ का फर्स्ट पार्ट। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर टेन का सेकंड पार्ट देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर टेन का सेकंड पार्ट है one plus tan square A by one plus sec A is equal to sec A हमें प्रूफ करना है, ठीक है। यहाँ से फिर से वही हम लेफ्ट हैंड साइड लेके चलेंगे। क्या है हमारा left hand side, one plus tan square A by one plus sec A, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ देखो, हमारे पास एक आइडेंटिटी होता है कि sec A sec square A plus tan square A is equal to one होता है, ठीक है। अब यहाँ पे अगर हम लोग बात करें कि भाई टेन स्क्वायर ए एक तरफ कर लो, tan square A is equal to one minus sec square A हो जाएगा। अब टेन स्क्वायर ए की जगह हम यही पुट कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे एक चीज़ देखो हमारा कि हो जाएगा वन प्लस, इसकी जगह हमें पुट करना one minus sec square A, total का divided by one plus sec A, clear. अब एक चीज़ देखो कि ये हम इसको as it is one square minus sec square A कर सकते हैं, ठीक है। तो इसको हम वही कर लेते हैं। अब अगर one square minus sec square A है तो इसकी जगह हम लोग क्या पुट कर सकते हैं, वन प्लस सेक ए और into one minus sec A, ये कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ वही पुट कर लेते हैं, ये हो जाएगा one plus one plus sec A into one minus sec A, ठीक है। नहीं नहीं नहीं, एक मिनट, ये हमारा यहाँ पे होता है, अगर इसको हम इधर ले आए, इसको इधर ले आए तो ये होता है, सॉरी ये इरेज कर देते हैं। यहाँ पे हम लोगों का जो सेक स्क्वायर का आइडेंटिटी होता है वो होता है कि ये माइनस का होता है, ठीक है। Sec square A minus tan square A is equal to one होता है। अब अगर हम टेन को इस तरफ लेके आते हैं तो टेन पॉजिटिव हो जाएगा, वन इधर लाएंगे तो सेक स्क्वायर ए के साथ वन माइनस होगा, क्लियर। अब यहाँ पे हम पुट करते हैं तो ये हो जाएगा one plus tan square A की जगह क्या रखेंगे, sec square A minus one, total का divided by one plus sec A, clear. अब इसको फिर से वही एक्सपेंड कर लेते हैं A square minus B square से, तो ये हो जाएगा one plus sec square A है, ये हमारा क्या हो जाएगा सेक ए प्लस वन एक ब्रैकेट में और सेक ए माइनस वन दूसरे ब्रैकेट में, टोटल का divided by one plus sec A, ठीक है। One plus sec A denominator में हमारा है और one plus sec A numerator में है। हम इसको क्या कर सकते हैं, कैंसिल कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आ जाएगा हम लोगों का one plus sec A minus one, ये ब्रैकेट ओपन कर लेंगे, ठीक है। तो वन प्लस का और वन माइनस का ये कैंसिल हो जाएगा, बचेगा क्या यहाँ पे हम लोगों का सेक ए जो इक्वल टू है हमारे राइट हैंड साइड के, ठीक है, यहाँ पे करना क्या था कि tan स्क्वायर की जगह हमें ये आइडेंटिटी पुट करना था। यहाँ पे ज़रूरी है कि आप लोगों को सभी आइडेंटिटीज जो भी हैं इस चैप्टर में वो हमने पहली क्लास में डिस्कस कर लिया था। जिन लोगों ने नहीं देखा आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं, बहुत ज़रूरी है, वो सारे आइडेंटिटीज़ याद होने चाहिए। ठीक है, क्वेश्चन करने से पहले आप पहले वो पहला वीडियो जो है इस चैप्टर का वो जाके देख सकते हैं, वहाँ हमने बेसिक सारी चीज़ें डिस्कस की है। ठीक है, तो अभी चलते हैं हम लोग, ये क्वेश्चन हो गया है नाइन टेंथ का सेकंड पार्ट। अब चलते हैं टेंथ का हम लोग थर्ड पार्ट देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टेंथ का थर्ड पार्ट देखते हैं। One plus sec A divided by sec A is equal to sine square A by one minus cos A. ठीक है, यहाँ पे अपना हम फिर से वही लेफ्ट हैंड साइड लेके चल रहे हैं। One plus sec A divided by sec A. ठीक है, यहाँ पे वैल्यू सेक ए की जगह हम लोग क्या कर सकते हैं, one by cos A divided by one by cos A, जो हमारा डिनोमिनेटर में सेक ए है। ठीक है, आगे चलते हैं, यहाँ बेस इक्वल करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, cos A plus one divided by cos A और टोटल का divided by one by cos A. Clear. अब हम लोग क्या करेंगे कि इसको इस तरफ लेके जाके, मतलब कि फ्रैक्शन के नीचे फ्रैक्शन है तो हम फ्रैक्शन को रेसिप्रोकल करके मल्टीप्लाई कर देंगे। ठीक है, तो अगर ये करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ से cos A plus one divided by cos A into ये हो जाएगा वन बाई कॉस ए है, उधर जाएगा तो कॉस ए बाई वन हो जाएगा। ठीक है, यहाँ से हम लोग कॉस ए से कॉस ए कैंसिल कर देते हैं, बचेगा क्या सिर्फ कॉस ए प्लस वन। ठीक है, अब हमें करना क्या है कि यहाँ पे इसके कंजुगेट से मल्टीप्लाई कर देते हैं। ठीक है, ये यहाँ पे conjugate cos A plus one है, इसकी जगह हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे कॉस ए माइनस वन। तो यहाँ पे अगर हम लोग cos A minus one divided by cos A minus one कर लें तब, ठीक है, एक चीज़ देखो यहाँ पे कि हम पहले इसको अरेंज कर लेते हैं दूसरे फॉर्म में। That means कि हम इसको कॉस ए प्लस वन है, इसको हम लोग कर लेते हैं वन प्लस कॉस ए। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होगी क्योंकि प्लस में हम लोग प्लेसेस को चेंज कर सकते हैं। अब इसके कंजुगेट से मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो ये हो जाएगा one minus cos A divided by one minus cos A. भाई सेम नंबर से मल्टीप्लाई किया, सेम नंबर से डिवाइड किया, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, कैंसिल करने के बाद फिर से यही आ जाएगा। क्लियर। अब यहाँ पे देखो कि ये हमारा a प्लस बी है और ये a माइनस बी है, मल्टीप्लाई है, तो a square minus b square हो जाएगा। That means ये हो जाएगा one minus cos square A divided by one minus cos A. ठीक है, और one minus cos square A is equal to होता है साइन स्क्वायर ए। ठीक है, divided by one minus cos A.
ठीक है, यही हमको क्या करना था, प्रूफ करना था कि sine square A by one minus cos A. Clear, ये हमारा आ गया राइट हैंड साइड। ठीक है, तो ये क्वेश्चन कंप्लीट हो गया है। क्वेश्चन नंबर, अ, टेंथ का थर्ड पार्ट है। अब चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर टेंथ का फोर्थ पार्ट देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टेंथ का फोर्थ पार्ट है sine A by one minus cos A is equal to cosec A plus cot A. ठीक है, हम यहाँ पे फिर से चलते हैं अपने लेफ्ट हैंड साइड को लेके चल रहे हैं, sine A by one minus cos A. ठीक है, अब एक चीज़ देखो, यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं कि डिनोमिनेटर के कंजुगेट से मल्टीप्लाई कर लें। कंजुगेट का मतलब क्या होता है कि सेम नंबर सिर्फ साइन चेंज करके हमें मल्टीप्लाई कर लेना। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, one plus cos A divided by one plus cos A. ठीक है, अब एक चीज़ देखो कि यहाँ पे अगर हम लोग मल्टीप्लाई करें तो ये हो जाएगा sine A into one plus cos A, total का divided by one minus cos A और वन प्लस कॉस ए, ये हमारा क्या हो जाता है one minus cos square A. भाई ए माइनस बी ए प्लस बी है, उसको एक्सपेंड, उसको सॉल्व करेंगे तो वो क्या हो जाएगा, A square minus B square हो जाएगा। ठीक है, अब इसका वैल्यू हमारा क्या होता है, साइन स्क्वायर ए, तो यहाँ पे ये आ जाएगा sine A into one plus cos A divided by sine square A. Sine A divide में इसका पावर यहाँ पे ये कैंसिल हो जाएगा। ठीक है, बचेगा क्या हमारे पास, one plus cos A divided by sine A. Base दोनों का इक्वल है तो हम क्या कर सकते हैं, इसको अलग-अलग कर सकते हैं। जैसे हम लोगों का बेस इक्वल करने के बाद कंबाइंड कर लेते हैं, वैसे ही बेस इक्वल है तो हम क्या करते हैं, इसको अलग-अलग लिख लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, one by sine A plus cos A by sine A, cos A by sine A. ठीक है, वन बाई साइन ए क्या होता है हमारा cosec A plus cos by sine होता है कॉट, तो एंगल हमारा ए है कॉट ए हो जाएगा ये। ठीक है, ये हमें प्रूफ करना था, दैट मीन्स ये हमारा क्या आ गया, right hand side. Question number ten complete हो गया है। इस वीडियो में यहीं तक रखते हैं। अगर आप लोगों को कंटेंट अच्छा लग रहा तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अगर कहीं भी डाउट हो रहा तो आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या फिर हमें इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं, वहाँ अपना डाउट पूछ सकते हैं, या फिर, आ, फेसबुक पे हमें मैसेज कर सकते हैं। फेसबुक और इंस्टाग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से जाके हमें फॉलो और ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, तो इस क्लास में यही तक रखते हैं, बाकी हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ नेक्स्ट क्लास में। Thank you.